एक ओल्ड बट काफ़ी ब्यूटीफुल ह्यूज कस्टमाइजेशन वाला हाइपर का एक अपडेट आया है हमारे पोको के F5 device के लिए। और आज के इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ कि ये रोम कैसा बिहेव करता है, परफॉर्मेंस कैसा है, क्योंकि इसके पिछले जितने भी अपडेट आए ना सब में स्मूथनेस की कमी देखने को मिली है, बट वो कमी यहाँ पे आपके जो दूर हो जाती है। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं और चेकआउट करते हैं इस लेटेस्ट zk Edition को, जो कि बेस्ड है हमारा चाइना का वर्जन 1.0.18 के ऊपर। I know आपका भाई यार काफ़ी पुराना है, बट हाँ पुराने चीज़ों में आपको पता है ना दम थोड़ा ज़्यादा रहता है नए वाले चीज़ों के कंपैरिजन में, और वो चीज़ यहाँ पे आपको नोटिस होने वाली है। और अच्छा लगता है तो यार लाइक और शेयर जरूर करना। यहाँ पे फिलहाल मैं एक थीम यूज कर रहा हूँ जिसकी वजह से आपको ये सारे क्लॉक और बाकी ज़्यादा एनिमेशंस वगैरह देखने को मिल रहे होंगे। और अनलॉकिंग एनिमेशन भाई काफ़ी ब्यूटीफुल है, क्योंकि यहाँ पे इस बार आपको डिफरेंट है जो यहाँ पे देखने को मिलता है सिस्टम लॉन्चर, जिसमें कई सारे फीचर्स और कस्टमाइजेशन है जो दिए गए हैं। अगर हम इसे कैमरे की बात करें तो यहाँ पे लाइका का लेटेस्ट वाला कैमरा यूज किया गया है, जो कि अच्छी बात है, बट 6.1 वाला नहीं है। यहाँ पे जो मैं थीम यूज कर रहा हूँ उसी के आइकन आपको देखने को मिल रहे हैं, उसी के वॉलपेपर वगैरह आपको जो यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, जिसमें यहाँ पे लाइव इफेक्ट्स वगैरह है। तो इसे हम इग्नोर करते हैं, आते हैं वापस सेटिंग के अंदर, जहाँ पे आपको माई डिवाइस देखने को मिलता है। इसका प्रीव्यू थोड़ा डिफरेंट सा है। बाकी यहाँ पे poco f5 device है जो कि मैं यूज कर रहा हूँ, जिसमें आपको वर्जन दिखाई देता है 1.0.18 बाई जेड के, और यह है 4.7। आपको भाई 5.5 का रिव्यू दिया था, 6.2 का भी रिव्यू दे दिया है, तो ये वापस कैसे चले गए 4.7 पे ऊपर। तो भाई वो एक ग्लोबल का था, एक लेटेस्ट चाइना का था, और ये हमारा हाइपरओएस 1 सीरीज है, इसलिए इसका अलग नंबर चल रहा है। तो हर एक जो अपडेट वर्जन है उसके अलग अलग नंबर चल रहे हैं। एक सीरीज है जो चल रहा है 4 के अंदर, एक चल रहा है 5 के अंदर, एक चल रहा है 6 के अंदर। I hope कि आप समझ गए होंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने नन रूट यूज किया है, रूट नहीं किया है, क्योंकि इंस्टॉलेशन के टाइम में आपसे पूछता है कि आपको इसे रूट करना है या नहीं, तो वो चीज़ आप अपना सेलेक्ट कर लेना अपने नीड के हिसाब से। बाकी यहाँ पे 3 मंथ का सिक्योरिटी पैच है, ओल्ड नहीं है ज़्यादा, तो ये चीज़ अच्छा लगा। सेटिंग के अंदर का जो एनिमेशन है वो काफ़ी सही रहता है, कोई दिक्कत नहीं आती। यहाँ पे लेटेस्ट वाला यूज करा गया है हमारा कंट्रोल सेंटर का बेनिफिट, जो कि आप देख पाओगे। इस पर लॉन्ग प्रेस करके आप जो ये सारी चीज़ें कर सकते हो। साथ साथ रो एंड कॉलम का आप यहाँ पे बढ़ा या घटा सकते हो, साथ साथ उसके शॉर्टकट क्या होंगे वो चीज़ें भी आप यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हो। लेकिन जैसे आप यहाँ पे अप्लाई का यूज करते हो नहीं, ऑटो अप्लाई नहीं होता है, आपको यहाँ पे एक शॉर्टकट देखने को मिलता है सिस्टम यूआई री स्टार्ट का। इस पर आपको बस टैप कर देना है, आपको जो, जो भी चेंज आपने किया है वो दिखाई दे देगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे 6 कर दिया, उसके बाद मैं हटाता हूँ और एक बार यूआई रिफ्रेश के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। अब आपका स्क्रीन एक बार लॉक होगा, दोबारा अनलॉक हो जाएगा। उसके बाद आपने जो भी चेंज किया है ना कंट्रोल सेंटर के अंदर, वो आपको जो दिखाई देने लग जाएगा। और साथ साथ यहाँ पे आप देखो कि विंडो का आइकन है, क्लॉक चेंज वगैरह है, बाकी यहाँ पे नेटवर्क वगैरह आपको दिखाई दे रहा है। तो ये चीज़ें यहाँ पे रहती है। और अब देखो यहाँ पे आप ऑप्शन है जो बदल गया है। तो इस तरीके से ये चीज़ आप यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हो। वापस आते हैं अपने सेटिंग के अंदर, तो यहाँ पे बॉटम पे आपको जो मल्टी लैंग्वेज सपोर्ट मिलता है चाइना का रीजन होने के बावजूद भी, तो अच्छी बात है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। फ्लोटिंग विंडो वगैरह आपको मिलता ही मिलता है। बैटरी के अंदर स्क्रीन ऑन टाइम का फीचर्स आपको मिल जाता है अनलॉक, जो कि अच्छी बात है। साथ साथ फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट आपका वर्किंग है। डिस्प्ले के अंदर आपका डार्क मोड वर्किंग रहता है, प्रॉपर ऐप यहाँ पे काम करते हैं, ऑटो ब्राइटनेस भी हमारा यहाँ पे वर्किंग है।
तो इसमें आपको जो दिक्कत नहीं आती। साथ साथ यहाँ पे रिफ्रेश रेट का ऑप्शन भी आपको मिलता है जो कि 160, 90, 120 का ऑप्शन है। तो अगर आप गेमिंग करने वाले हो तो वन पे डाल देना, आपको अच्छा एक्सपीरियंस जो मिलने वाला है। बाकी एडवांस टेक्सचर्स का भी बेनिफिट आपको मिलेगा। ये है हमारा सिस्टम लॉन्चर, जहाँ पे आपको देखने को मिलता है डबल टैप टू लॉक का ऑप्शन है, रो एंड कॉलम यहाँ पे दिया गया है जो कि बहुत ज़्यादा है, जैसे कि आप देख पा रहे हो। आइकन के अंदर आते हैं तो यहाँ पे कभी कभी आपका सेटिंग है जो बाहर निकाल देता है लॉन्चर वाला, लेकिन सेकंड टाइम ये आपका अनलॉक हो जाता है। तो कुछ इस तरीके से आपको ऑप्शंस मिलते हैं यहाँ पे जो कि आप कंट्रोल कर पाओगे। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है ऑलवेज शो, टास्क वर्क वगैरह, यहाँ पे जेस्चर्स वगैरह, उसके एनिमेशंस वगैरह आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। यहाँ पे आप है जो एनिमेशन के स्केल वगैरह कंट्रोल कर सकते हो, आईफोन वाला स्टाइल यहाँ पे ऑन कर सकते हो। ये सारे एनिमेशन के ड्यूरेशन स्केल वगैरह है, प्रीवियस ऐप पे स्विच करने का ऑप्शन है, ब्लर के ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, फिर से स्केल वगैरह यहाँ पे दिया गया है। फाइनल में यहाँ पे रीस्टार्ट लॉन्चर का, ताकि आप जो भी सेटिंग यहाँ पे अप्लाई करो वो आपको जो यहाँ पे दिखाई दे। और हाँ, लॉन्चर काफ़ी स्मूथ रहता है तो आपको यहाँ पे दिक्कत नहीं आती, एडवांस फीचर्स भी है और प्रॉपर काम भी करता है। बट हाँ, नॉर्मल सा लॉन्चर होता तो वहाँ पे और ज़्यादा स्मूथनेस आपको देखने को मिल जाता। बाकी यहाँ पे नोटिफिकेशन हिस्ट्री वगैरह में वही सिमिलर सी चीज़ें रहती है, कोई चेंज नहीं है, same to same lock screen के ऊपर। और हाँ, यहाँ पे डायनेमिक वॉलपेपर का आपको बेनिफिट नहीं मिलता है क्योंकि यहाँ पे हाइपर वन पे रन कर रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पे ऐड नहीं है। लेकिन मैंने कुछ डिफरेंट रोम पे डायनेमिक वॉलपेपर बना के यूज किए हैं तो उसी का बैकअप मैं यहाँ पर रिस्टोर कर रहा हूँ तो मेरे पास है, लेकिन आपको ऑफिशियली नहीं मिलता इस रोम के साइड से। बाकी यहाँ पे कस्टमाइजेशन की बात करें तो कुछ कुछ चेंज देखने को मिलेगा। जब आप फर्स्ट टाइम इस सेटिंग को ओपन करोगे ना तो आपका ऑटो का सिस्टम यूआई रीस्टार्ट हो जाएगा। और यहाँ पे अगर आप टॉगल भी चेंज करते हो ना स्टेटस बार क्लॉक वगैरह का, तो यहाँ पे यूआई रीस्टार्ट होता है। जबकि बाकी जितने भी जेड के एडिशन के रिव्यू किए थे उसमें ये चीज़ें आपको देखने को नहीं मिलती थी। यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट हो रहा है, आप देखो क्लॉक फॉर्मेट यहाँ पे चेंज हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे आपको टाइमिंग के टाइप्स वगैरह दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे वाईफाई सिग्नल वगैरह चेंज कर सकते हो। बट दिक्कत की बात यह है कि जब मैंने कंट्रोल सेंटर से यूआई को एक बार रिफ्रेश किया यहाँ से, उसके बाद यहाँ पे सब कुछ सिस्टम डिफॉल्ट चला गया है, क्योंकि मैंने इन सभी को बदल रखा था, चाहे वो बैटरी का हो या वाईफाई का हो या वो वाईफाई का हो, सब कुछ मैंने यहाँ पे बदला था और ये काम भी कर रहे थे। बट सिस्टम यूआई रीस्टार्ट करते ही यहाँ पे नेटवर्क वाली सारी चीज़ें जो सिस्टम डिफॉल्ट जा चुकी है, जैसे कि आप देख रहे हो मैंने चेंज किया बट स्टिल चेंज देखने को नहीं मिला। उसके बाद यहाँ पे आप लोगो वगैरह बदल सकते हो, कई सारे आपको लोगो मिल जाते हैं, स्टेटस बार का लोगो वगैरह है। यहाँ पे पैडिंग कंट्रोल जो कि पहले से थोड़ा सा आपको जो बीच में दिखाई देते हैं पैडिंग वगैरह, तो यहाँ से कंट्रोल कर लेना। जैसे कि मैंने फर्स्ट को माइनस फिफ्टी, माइनस थर्टी और माइनस फाइव किया है, उसका देखने में थोड़ा अच्छा लग रहा है, तो ये चीज़ आप खुद से मैनेज कर लेना। उसके बाद यहाँ पे एडवांस सेटिंग में आपको देखने को मिलता है फोर्सफुली 120 का ऑप्शन, एओडी का थीम सर्वर आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। उसके बाद स्क्रीन फ्रेम का कई सारा डिवाइस का मॉडल दिया गया है, तो जो भी आपको फ्रेम चाहिए वो सेलेक्ट कर लेना, अदरवाइज डिवाइस का आपको पता ही है नेम वो रख सकते हो। यहाँ पे आपको अलग अलग चार्जिंग एनिमेशन मिलते हैं जो कि आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो अपने नीड के हिसाब से, जो भी अच्छा लगे। नेविगेशन का बटन आपको मिल जाता है, यहाँ पे पिल्स वगैरह आप कंट्रोल कर सकते हो। यहाँ पे इनेबल सिस्टम मोनेट का ऑप्शन है, मल्टी लैंग्वेज का ऑप्शन आपको मिल जाता है। यहाँ पे कैलेंडर के अंदर आप ल्यूनर भी ऐड कर सकते हो, बट वियतनाम लैंग्वेज के लिए ही ये काम करने वाला है, बाकी के लिए मैं कहूँ इग्नोर कर दो।
बाकी यहाँ पे नोटिफिकेशन क्लॉक वगैरह आपको देखने को मिल जाता है, मीडिया प्लेयर कैसा होना चाहिए वो आपको देखने को मिल जाता है, न्यू लुक है यहाँ पे मीडिया से रिलेटेड। यहाँ पे आपको डायनेमिक आइलैंड का ऑप्शन मिल जाता है, स्मार्ट नोटिफिकेशन का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है, उसके कलर भी आप यहाँ पे कर सकते हो। और फाइनल में सिस्टम रीस्टार्ट, ताकि जो भी आपने चेंज किया वो देखने को मिलता है। तो रियली में इस जेड के एडिशन में आपको काफ़ी डिफरेंट सेटिंग्स देखने को मिलती है बाकी जितने भी फाइव वाले सीरीज आए थे, सिक्स वाले आए थे उनके कंपैरिजन में, और ये चीज़ भाई मुझे काफ़ी हद तक सही लगा है। इसके बाद यहाँ पे आप देखो क्लॉक का फॉर्मेट यहाँ पे चेंज हो चुका है, इसके कलर भी आपको हल्के से बदले हुए दिखाई दे रहे होंगे। और यहाँ पे आप चाहो तो इसे फिर से सिस्टम डिफॉल्ट कर सकते हो, जैसे कि टू वाला हमारा सिस्टम डिफॉल्ट था, उसका सिस्टम यूआई एक बार रीस्टार्ट कर देंगे। तो इस तरीके से आप जैसे ही करते हो यहाँ पे आपका कंट्रोल सेंटर वापस है जो डिफॉल्ट वाले पे स्विच कर जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो इस तरीके से चीज़ें आप यहाँ पे बदल सकते हो अपने नीड के हिसाब से। कुछ स्पूफ के फीचर्स मिलते हैं और ये सारे वर्किंग रहते हैं, तो इसमें आपको दिक्कत नहीं आती। बाकी यहाँ पे वही एडवांस सेटिंग मिल जाते हैं जो कि फ़ोन के अंदर ही छिपे हुए रहते हैं, एक जगह यहाँ पे कलेक्ट करके रखा गया है। बाकी यहाँ पे स्क्रीनशॉट वगैरह क्लिक कर सकते हो और उसमें आप फ्रेम वगैरह भी ऐड कर सकते हो। अब रही बात यहाँ पे इसका परफॉर्मेंस कैसा निकल के आता है, तो उसके ऊपर एक हम नज़र डाल देते हैं। और वीडियो अभी तक आप देख रहे हो यानी आपको पसंद आ रहा है तो यार प्लीज़ लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, ताकि ऐसी अपडेट मिलते रहे। स्टार्ट करते हैं स्टार्टअप से। तो सिस्टम डिफॉल्ट आपको इतने ही एप्लीकेशन वगैरह देखने को मिलेंगे और यह है अनटूटू स्कोर जो कि रियली में काफ़ी ज़्यादा बेटर है। लेकिन हाँ, गर्मी का टाइम है तो भाई आपका टेम्परेचर हीट करता है, फिफ्टी चला जाता है, जो कि भाई बहुत ज़्यादा है। और ये सब कुछ मैंने फ़ैन ऑफ कंडीशन में किया था, लेकिन फ़ैन ऑन या कूलर ऑन रखते हो तो टेम्परेचर इतना हाई नहीं जाएगा, क्योंकि इस रोम को ब्लेम नहीं कर सकते। अभी का जो हाल है ना, आदमी ही बेहाल हो रखा है तो क्या कर सकते हैं। जब फ़ोन गर्म हुआ तो मैंने दोबारा गीकबेंच चेक किया तो काफ़ी ज़्यादा वीक आया, बट जब नेक्स्ट डे मैं मॉर्निंग में चेक करता हूँ ना, जब नॉर्मल टेम्परेचर रहता है फ़ोन का, तब यहाँ पे इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है और ये काफ़ी अच्छा है। इसके बाद यहाँ पे आप देखो कि सीपीयू टोटल काफ़ी बेकार सा था, बट जैसे ही मैं यहाँ पे नेक्स्ट डे मॉर्निंग में जब मौसम थोड़ा डाउन रहता है, कूल रहता है मॉर्निंग के टाइम पे, तब मैंने यहाँ पे गेम टर्बो ऑन किया, बूस्ट मोड ऑन किया। उसका जब मैं चेक करता हूँ यहाँ पे आप देखो कि हमारा जो सीपीयू टोटल है तीन लाख अंठानवे हज़ार मैक्स और मिनिमम तीन लाख चौवालीस हज़ार नाइन्टी का परसेंटेज, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। ना ही मैंने यहाँ पे भाई कूलर चालू किया है, ना ही कुछ और, बस एक नॉर्मल फैन चालू था और मॉर्निंग का टाइम था। हाँ पता है कि अगर मैं दोपहर में ये टेस्ट करता तो इतना अच्छा नहीं आता, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा रहती है और फ़ोन ज़्यादा वार्म होता है उस टाइम पर। तो ये चीज़ यहाँ पे मुझे सही लगा है कि कंट्रोल है। वहीं पे बैटरी ड्रॉप की बात करें तो आप देख सकते हो 63 के बाद मॉर्निंग में आ जाता है 59, यहाँ पे फुल नाइट में 4% का बैटरी ड्रॉप है और टाइमिंग है हमारा एट आवर्स ट्वेंटी थ्री मिनट का। तो ये थोड़ा सा मैं कहूँगा कि ज़्यादा है, करीब करीब से दो या तीन परसेंट तक जाना चाहिए था, बट ये फोर परसेंट गया है, तो थोड़ा बहुत ज़्यादा मैं कह सकता हूँ कि है बैटरी के मामले में। वहीं पर चार्जिंग देख सकते हो, ये डायनेमिक आइलैंड कुछ इस तरीके से दिखाई देता है और ये चार्जिंग स्पीड जो कि नाइन मिनट में ट्वेंटी फोर परसेंट चार्ज हुआ, जो कि काफ़ी ज़्यादा फास्ट मैं कहूँगा कि है। लेकिन वहीं पर आपका फ़ोन हीट है, वैसे में चार्जिंग डालते हो तो आपको चार्जिंग स्लो देखने को मिलेगा। गेमिंग सेटिंग आपको एक्स्ट्रा अनलॉक मिलता है, एक्सट्रीम प्लस और अल्ट्रा एक्सट्रीम का भी यहाँ पे फीचर्स है। साथ साथ यहाँ पे आपको ऑटो स्टोरेज अनलॉक मिल जाता है, एल वन का सपोर्ट भी आपको यहाँ पे मिलता है, डिवाइस सर्टिफाइड रहता है, बैंकिंग ऐप आप यहाँ पे यूज कर पाओगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती।
तो टेंशन नहीं है। व्हाट्सएप वगैरह भी आपका यहाँ पे काम करता है, तो दिक्कत लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है आपको इससे रिलेटेड। बाकी यहाँ पे बूट लोडर स्पूफ भी ऐड किया गया है, तो कुछ ऐसे एप्लीकेशन होते हैं जो कि भाई काम नहीं करता है बूट लोडर अनलॉक होने के बाद, तो ये चीज़ भी यहाँ पे आपका बाईपास है, तो अच्छी बात है। बाकी कैमरा वगैरह मैंने यूज़ किया है, काम करता है, नो इशूज कैमरे के अंदर, तो सब कुछ यहाँ पे काफ़ी हद तक सही है और मैं यहाँ पे इसे रिकमेंडेड भी करूँगा कि भाई आप इसे ट्राई करो क्योंकि आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे पसंद आने वाला है। बट जैसा कि ये हाइपर वन है, तो जैसे कि हाइपर टू में कुछ नए फीचर्स आए हैं जो कि फ्लैश लाइट के अंदर है, बाकी डायनेमिक वॉलपेपर वगैरह है, तो वो चीज़ आपको यहाँ पे मिसिंग देखने को मिलेगी। लेकिन इसके अलावा जो स्मूथनेस है, परफॉर्मेंस वगैरह है, रिजल्ट वगैरह है, वो काफ़ी सही यहाँ पे देखने को मिलता है। और ये सारे डायनेमिक वॉलपेपर मैंने खुद से क्रिएट किए थे एआई का हेल्प लेके, और उन्हीं का बैकअप मैं यहाँ पर रिस्टोर कर रखा हूँ, जो कि देखने में यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सही लगता है। तो वैसे में आप किसी और रोम का बैकअप निकाल के इस रोम को इंस्टॉल करने के बाद रिस्टोर कर सकते हो, आपको दिक्कत नहीं आएगी। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, डालना कैसे है तो रिकमेंडेड है इसे टी डॉलर पी से ही फ्लैश करना, क्योंकि मैंने बैट फाइल रन किया था पीसी से और वैसे में बूट लूप जा रहा था, तो जब आप टी डॉलर पी का यूज़ करोगे तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। मैं इंस्टॉलेशन गाइड है जो ऐड कर दूंगा लास्ट में, ताकि आप उसे देख के इंस्टॉल कर पाओ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय। रोम फ्लैश करने के लिए पावर बटन एंड वॉल्यूम आपको है जो लॉन्ग प्रेस करेंगे फ़ोन स्विच ऑफ होने के बाद, जिससे आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा, लाइट अप होगा, तो हम पावर बटन को लीव करेंगे, वॉल्यूम आपको होल्ड रखेंगे, आपके फ़ोन का रिकवरी ओपन हो जाएगा। हमेशा या तो ऑरेंज फॉक्स या टी डॉलर यूज करना, जो भी रिकमेंडेड किया गया है उसी का, कोई डिफरेंट रिकवरी मत यूज करना। जैसे रिकवरी ऑन होता है आप ब्राउज करना, अपने रोम को सिलेक्ट करना और स्वाइप कर देना। स्टार्टिंग में वाइप फॉर्मेट वगैरह मत करना। और मे बी जब भी आप रोम फ्लैश करो तो आपसे कुछ क्वेश्चन पूछा जा सकता है फ्लैशिंग के दौरान कि आपको रूट करना है या नहीं, तो ऐसे में आप वॉल्यूम अप डाउन या पावर बटन का यूज करते हुए कमांड को रन करते जाना अगर आता है तो, अदरवाइज नॉर्मल फ्लैश होने देना। अगर स्टार्टिंग में फ्लैशिंग में कोई भी एरर आता है तो आप एक बार सिंपल क्या कर लेना, रिबूट टू रिकवरी कर लेना और उसके बाद रोम को दोबारा रिफ्लैश कर देना। सम टाइम रिबूट टू रिकवरी करते समय आपके फ़ोन का रिकवरी है जो वो चेंज हो सकता है, रिप्लेस हो सकता है, तो जो भी नया रिकवरी शो होगा उसी की हेल्प से आप रोम को दोबारा रिफ्लैश करना। और रिफ्लैश जैसे ही कंप्लीट होता है आप रिबूट टू रिकवरी कर लेना अगेन, जैसा कि यहाँ पे मैं कर रहा हूँ, और उसके बाद सिंपल फॉर्मेट कर देना, यस टाइप करके और रिबूट कर देना। कुछ ही मिनट में आपका फ़ोन है जो ऑन हो जाएगा, उसके बाद आप सेटअप करके यूज कर पाओगे। बिल्कुल ही सिंपल और ईजी तरीका है और कुछ एक्स्ट्रा करने की जरूरत नहीं है।